हेलो दोस्तों, हैप्पी Diwali. Sapna Ki Family Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं भुने हुए पोहे से Chivda की रेसिपी। आइए देख सकते हैं हमने इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट लिया है।
250 ग्राम पोहा भुना हुआ और आधा किलो मकई का पोहा, एक एक कटोरी मूंगफली और थोड़ा ज़्यादा कड़ी पत्ता, ड्राई फ्रूट्स, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्ची, Safed til, नमक, हल्दी, सूखी मिर्च और थोड़ा थोड़ा सा सौंफ ले लें। अब हम अपना मकई को तलेंगे और मकई को थोड़ा ही थोड़ा तलना चाहिए, नहीं तो तेल सारा सोख लेता है। इसके लिए थोड़ा थोड़ा तलेंगे तो जल्दी हो जाता है।
इसी तरीके से हम अपने बचे हुए मकई के पोहों को तल लेंगे। इसी और अब इन्हें हम निकाल लेंगे और हमारे ये मकई के पोहे रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पूरी तरीके से मकई के पोहे रेडी है। अब हम अपने ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से भून लेंगे।
अपना ड्राई फ्रूट्स भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को हल्का लो फ्लेम पे ही भूनेंगे, हल्का लाल होने तक भूनेंगे फ्रेंड्स। और ड्राई फ्रूट्स हल्का लाल जब भुना जाएगा तो उसे हम निकाल लेंगे और उसमें हम अपनी जो पहले से रखा हुआ मूंगफली है उसको भूनेंगे। अब हमारा ड्राई फ्रूट्स हो गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट्स हमारा और ड्राई फ्रूट्स हो गया। अब हम अपनी मूंगफली को भूनेंगे। अब हमारा मूंगफली को देखिए लो ही फ्लेम पे भूनना है इसको, नहीं तो जल जाएगी। लो फ्लेम पे भूनना है और इसमें थोड़ा नमक डाल देना है ताकि मूंगफली में नमक अच्छे से मिल जाए। अब मूंगफली हमारी हो गई है। अब इसमें हम अपना ये मूंगफली निकाल के अब इस पे हम अपना पोहा जो है उसको बड़े पतीला में बिना तेल का ऐसे सूखा गरम कर लेंगे ताकि पोहे में से नमी निकल जाए और पोहा हमारा कुरकुरा हो जाए।
तो ये हमने अपने भाज के पोहे को ले लिया है। अब हम अपने, जैसे मम्मी ने कहा था, पतीला एकदम गर्म हो चुका है, तो उसमें हम अपने भाज के पोहों को डाल देंगे और अच्छे से इसे लगातार चलाते रहेंगे। ये हम कर रहे हैं जिससे हमारे पोहे, जो भाज के पोहे वो एकदम कुरकुरे हो जाए, इसमें से नमी पूरी तरीके से निकल जाए।
पोहा हाथ में छूने पे गर्म हो जाए तो समझिए हमारा पोहा हो गया है, नहीं तो ज़्यादा देर रखेंगे तो जल जाएगा पोहा। इसको अच्छा तरीका है कि पोहा डाल के पतीले में चलाते रहो और गरम हाथ से छुओ, अगर गरम लगा तो समझिए हमारा पोहा हो गया है। फिर गैस को बंद कर देंगे, पोहे को अच्छे से चला लेंगे ताकि हमारा पोहा कुरकुरा हो जाए।
अपना तड़का तैयार कर लेते हैं। हमने पतीले में तेल डाल लिया है, इसमें हम अभी जीरा डाल देंगे, सौंफ मिला लेंगे और इसमें हम सूखी लाल मिर्च ऐड कर लेंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च और हल्दी भी अच्छे से मिला लेंगे और इसमें हमने जो सफ़ेद तिल लिया था उसे भी डाल देंगे और अपने कड़ी पत्तों को भी इसमें मिलाकर अच्छे से इसे चला लेंगे लो फ्लेम पे और लो फ्लेम पे इसे लगातार चलाते रहेंगे जिससे हमारा ये जो मसाला है वो अच्छे से भुन जाए और इसे हम जलने नहीं देंगे। अब इसमें हम अपना नमक मिला लेते हैं। नमक मिलाकर अच्छे से मसाले में मिक्स कर देते हैं। अब इसमें हम अपने जो ड्राई फ्रूट्स हमने बनाया था मूंगफली के साथ उसे मिला लेते हैं। अच्छे से इसे हम मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। एक बार ये अच्छे से भून जाए तो हमने जो अपने भुने हुए पोहे रखे थे उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें हमने अपने जो मकई के पोहे थे उसे भी डालकर अच्छे से चला लेंगे और मिक्स कर लेंगे अपने मसाले के साथ तड़का जो हमने तैयार किया था। अब इसे अच्छे से चला लेंगे जिससे हमारा मसाला हमारे पोहा, भाज के पोहे और जो हमने मकई के पोहे लिए है उसके साथ अच्छे से मिल जाए। और ये हमारा चूड़ा आप देख सकते हैं बड़े तरी, अच्छे तरीके से तैयार हो चुका है। इसी तरीके से आपको अगर पॉसिबल ना हो ये तरीके से जैसे मम्मी कर रही हैं, चूड़े को अच्छे से ऊपर नीचे मिक्स कर लेंगे जिससे हमारे तड़के के साथ बहुत अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और इसमें मसाले अच्छे से मिल जाए। अब ये हमारा चूड़ा रेडी हो चुका है, तो आप भी देख सकते हैं बड़ा अच्छा कलर आया है। आप ज़रूर इसे बनाएं और कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आपको हमारा कैसा लगा। तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब बटन बगल में जो घंटी है उसे दबाना ना भूलें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you, धन्यवाद।